आपने आपने इलेवन सीरिस के लॉंच के इमेंट में जो दोस्तो वह जो फीचर था वो ता कि आप अपने फॉन से रिकॉर्ड कर पाएंगे वीडियो मल्टिपल लेंस से एट दे सेम टाइम पर तो दोस्तो वह फीचर आप यहां पर आ चुका है आइफोन में डेबल टेक एप के तुरू आइफोन 11 सीरिस के साथ यह सारे आइफोन में आया है तो यह सिर्फ आइफोन 11 सीरिस तक ही होगा और ऑप्टिकल लेंस और नॉर्मल लेंस जो वाइड एंगल इन तीनों में से किसी दो लेंस से हम एड़ सेम टाइम वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं तो काफी अच्छा बना देगा यह केमरा एक्स्पीजियंस यह पर काफी अच्छा बना देगी और दोस्तों इस ए एक लेंस नोर्मल थोड़े डिटेल में से बारे में बात करेंगे तो यहां पर बहर आ गया हूं और दोस्तों यहां लाइटिंग कंडिशन थोड़ी एसई कि स्क्रीन में को आपको सही से दिखनी रहागा फोन की यह मैंने आप खोली तो इसमें भी सही से दिखनी रहागा वीडियो रीकोर्ड करने चाहते हैं कि आप नोर्मले से नौर्मल वीडियो रेकोर्ड करके हैं किसी एक आप रीगोंगे तो इसके लिए यह durismant ellika छहती है तो यहाँ पर at the same time video recording हो रही है, वीडियो रिकोर्डिंग मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार, यह जो मने वीडियो रिकोर्ड करी, आप देख सकते हैं कैसी रिकोर्ड हुई है यहाँ पर, तो दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ, discrete mode क्या काम करता है, discrete mode का क्या काम है, त यह करता क्या है, जो भी आप दो लेंज यहाँ पर सिलेट करेंगे, उन दोनों लेंज की जो वीडियो रिकोर्डिंग फाइल होगी, वो अलग अलग सेव करेगा यह तो दोस्तों अगर आपने ऑप्टिकल लेंज और नॉर्मल लेंज यह दोनों लेंज यह दोनों के जो र अल्ग अलग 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 लेंस इस इस फीचर के बारे में जो आईपोन एव़न के साथ साथ दूसरे आईफोन में भी आपकी आप क्या आ चुका है अलाकि इस feature के बार में Apple ने अपने iPhone 11 series के launch event में बात करी दी तो काफी useful feature है, free feature है, आप app store पर जाईए, free में इस app को download कर लिजिए तो इसी तरीके से आप भी इस feature को use कर पाएंगे तो यह था आज की वीडियो के लिए दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी है तो like, subscribe जरूर कर लिएगा वीडियो को इसी तरह की informative वीडियो के साथ मैं यहाँ पर आते रहता हूँ, चैनल चेक आउट कर लिजिए तो इसी के साथ sign of करते हैं अच की वीडियो को, मिलते है अगले वीडियो में, सब तक के लिए, bye bye